हेलो स्टूडेंट्स, वेल्कम टू मैंस मलिश कोमशन, आज हम चैटर नमबर 10, सर्कल्स की फिरम 10.7 पर डिसकस करने जा रहे हैं कोड्स इक्वी डिस्टेंट्स फॉं दे सेंटर ऑफ सर्कल आर इक्वल इन लैंड हमें यह कहा गया है कि कोई भी सर्कल है इस तरह से कोई भी हमें एक सर्कल ले लेते हैं इस सर्कल के अंदर दो कोड हैं और यह सेंटर है ओ इस सेंटर से इनकी जो डिस्टेंस है वो इक्वल है यह point ले रहते हैं L और यह ले रहते हैं M इन code का नाम हम रख देते हैं AB और इसका CD तो हमें कहा गया है कि जो यह OL है वो OM के equal है क्योंकि इनके distance center से equal कही गई है और हमें यह prove करना है Codes are equal in math that means AB is equal to CD यह हमें हापर prove करना होगा so firstly हमें आपर लिख रहते हैं कि हमें giving क्या है a circle C-O are in which codes AB and CD are equal distant from center it implies OL is equal to OM यह हमें यहापर दिया गया है to prove हमें prove क्या करना है हमें code की length equal prove करनी है that means AB CD के equal है यह हमें prove करना है so construction यहापर हमें करनी होगी construction जिस तरह से हमने 10.6 में construction की थी कि हमने यहापर दो triangles यह किये थे O से A को joint किया and O से C को भी joint किया तो इस तरह से हमने यहापर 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 construction कर ली है जिससे हमें यही दो triangles मिल जाते हैं okay joint OA and OC okay and now pro start करते हैं हमें यहापर सबसे पहले इन दोनो triangles को program group करना होगा okay in the triangle O A L and triangle O C M we have हमारे पास क्या-क्या है OA OC के equal है क्योंकि यह दोनो radius है इस circle की okay both are radiate okay and यहापर यह जो है OL OM के equal दी गई है so OL is equal to OM because it is given okay and यहापर यह जो OL है वो AB की distance बता रहा है center से that means यह OL एक perpendicular line है इसी तरह से OM CD की dispense show कर रहा है that means OM DA perpendicular line है तो यहापर हम देख सकते हैं कि यह दोनो angles हमें 90 degree के मिल गए है so angle ALO is equal to angle CM OH 90 okay so it implies हम यह देख सकते हैं RHS congruence rule से यह हमारे पास hypotenuse है यह हमारे पास एक side है and यह right angle है so it implies triangle OAL is congruent to triangle OC CM by RHS congruence rule okay so हमने इन दोनो triangles को congruence rule कर रहा है so by the CPCT हम चैसकते हैं CM के equal होगी so it implies AL is equal to CM by CPCT okay and इस से हमें क्या फाइबा होगा अगर हम AL का relation AB से से बना देते हैं and CM कर relation CD से बना देते हैं तो हम यह प्रूव कर पाएंगे कि AB CD के equal है okay तो हम यह आपर ध्यान देते हैं यह जो OL है वो इस code AB पर perpendicular line है तो हम यह जानते हैं कि अगर circle के अंदर center से किसी code पर perpendicular डाला जाता है तो यह perpendicular line इस code को bicep कर देती है half कर देती है that means L is the midpoint of AB similarly M is the midpoint of CD okay को हम यह लिक रेती है since the perpendicular from the center to the cord bisects the cord bisects the cord it implies इससे हमें क्या मिल जाता है OL जो है वो AB पर perpendicular है so it implies जो AL है वो half of AB है okay and similarly जो OM है वो CB पर perpendicular है it implies CM जो है वो half of CB है okay and now इन दोनों से हमें क्या है relation मिल जाता है इसको नाम जेते equation 1 and इसको हम नाम जेते equation 2 but हमारे पास एक relation हमें मिल था AL CM के equal है AL is equal to CM so it implies half of AB is equal to half of CB from equation 1 and 2 okay and इसते क्या मिल जाएगा हमे it implies AB is equal to CB यह हमें प्रूफ करना था man's proof okay तो इसको जेसे हमने देखा कि अगर सेंटर से दो पोड इक्वल डिस्टेंस पर होती है तो उन पोड्स की लैंफ इक्वल होती है okay तो यहां पर हम यह नोटिस कर सकते हैं हैं तो यहां पर हम यहां पर हमें अल्स के कर दो यहां पर यहां इस तैप का यहां पर अंदर है ये step और ये वाला step इन दो लाइन का भी difference है theorem 10.6 and theorem 10.7 के proof में बाकि सभी कुछ same है, अगर आपको इस theorem में कोई डाउट है तो आप हमसे comments के दूँ पूछ सकते हैं Thanks for watching the video and go watch on the next video Thank you